Hello friends, jk Bose की 15 मेंबर कमेटी जो हाई पावर सेटअप हो गया और उस 15 मेंबर कमेटी ने डिसाइड करना है फ्यूचर ऑफ द स्टूडेंट्स। क्या फ्यूचर, जैसे कि उनका एग्जाम पैटर्न और उनका syllabus rationalisation. बोर्ड अब डिसाइड करेगा, उनकी 15 मेंबर कमेटी डिसाइड करेगी विंटर जोन और समर जोन का paper pattern और रैशनलाइजेशन syllabus का। जो paper pattern होगा वो MCQ में होने के 50% चांस हैं। अब बोर्ड डिसाइड करेगा विद इन 2 डेज। चलिए वीडियो को कंप्लीट देखना ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल पाए इस आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करें हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पे आपको jk Bose, JKSSB और जम्मू कश्मीर में जो भी जॉब्स होती हैं उसके रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन कंप्लीटली मिलती है। ठीक है, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये आर्टिकल मुझे ग्रेटर कश्मीर के न्यूज़पेपर से मिला हुआ था, उधर लिखा है curtail syllabus और MCQ, jk Bose to decide about the structure for class 12th and 12th। जो jk Bose है उसकी 15 मेंबर कमेटी है, उसका सेटअप हो गया और उस वो डिसाइड करेगा jk Bose के स्टूडेंट्स का paper pattern और syllabus rationalisation. 15 member committee decided within the 2 days. जी, इसका डिसीजन फ्राइडे से पहले पहले आ सकता है और हो सके मंडे को भी आ सकता है। ठीक है, मंडे को भी आ सकता है और फ्राइडे से पहले पहले इसका डिसीजन आ जाएगा। अब आप वेट करो, बस आपको पता चल जाएगा। ठीक है, अब मैं बात करूं syllabus को देख के, syllabus है जो syllabus को रैशनलाइज करेगा और paper pattern MCQ में करेगा। सिंस मार्च जो बच्चों की अकेडमिक्स थी, क्लासेस थी, वो पूरी तरह से नहीं चल पा रही थी, लेकिन फिर भी ऑनलाइन क्लासेस चलाई जा रही थी। उसको देखकर जो स्टूडेंट था वो अच्छी तरह से नहीं पढ़ पाया। उसको देखकर सब कुछ माध्यम में रखते हुए बोर्ड डिसाइड करेगा। ठीक है, to break academic losses में Bose is mulling to rationalize curriculum of 10th and 12th class student in the annual examination. A high-level 15-member academic committee will meet in the day or two. Leading academics or member of this committee will brief about the problem of deficiencies faced by the student, keeping in view present situation. They make will a decision will be the beneficial for students, said a jk Bose official wishing anonymity. The committee will explore two options: to rationalize syllabus or to rationalize syllabus or provide a choice based question. वो ही जो मैंने पहले बात की, MCQ और syllabus reduction पे बोर्ड के जो 15 मेंबर कमेटी है वो डिसाइड करेगा। ठीक है, अगर आपको देखना होगा jk Bose अगर MCQ में करेगा तो उसका paper pattern कैसा रहेगा, इसके रिलेटेड मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसके रिलेटेड आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अगर आपको वो वीडियो देखना हो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। अगर आपका syllabus reduction हुआ वो कैसे होगा वो भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, दोनों वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उन वीडियो को देखना। जब बोर्ड का आप डिसीजन विद इन 2 डेज या 5 डेज में आ जाएगा। Final decision will be announce in the 5 day, whatever the decision they take it.
It will be accepted by the board and the same will be forwarded to the government. ठीक है, जो डिसीजन 15 मेंबर कमेटी लेगी बोर्ड की, वो बोर्ड को भी एक्सेप्ट करना होगा और बोर्ड डिसाइड कर देगा विद इन फाइव डेज़ में आपका syllabus reduction और new paper pattern. Maximum students को mass promotion की नीड है जो विंटर जोन के हैं, क्योंकि उनका syllabus बड़ा कम है, उन्हें अब पढ़ाई नहीं की हुई है, बड़ी कम पढ़ाई की हुई है। उन बोर्ड का यही, उन स्टूडेंट का यही डिसीजन आना चाहिए, हमें mass promotion के लिए उन्होंने बोर्ड के आगे अपील करनी चाहिए। ठीक है, बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर मैं कोई भी आपको डाउट हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना। जय हिंद, जय भारत।